नमस्कार महाद बायंचली पुईत्रा राजस्थान के सियासत में एक बार फिर से हल चल मज़ कई राजस्थान में गहलोज सरकार को गिराने की साज़िश चल रहे है और इसको लेकर कई नेताओं के फोन भी टैप हो रहे है दो नेताओं की गिरफतारी भी हुई जैपूर के दो नमबरों से कई नेताओं से सरकार को गिराने की साज़िश चल रहे जे हाँ ये खुलासा किया है राजस्थान के ADJ, SOG, ATS ने दरसल पिछले दिनों राजसभा चुनावों के वक्त कॉंग्रस विधायकों की खरीद फरोक्त के मामले ने बहुत तूल पकड़ा था जिसको लेकर सभी कॉंग्रसी और समर्थित विधायकों की बाड़े बंदी भी की गई एक परिवाद तो जो श्री महिश जोशी जी ने दिया था तो उसकी जाँच अभी भी जारी है और साथ में ही चुकि समय समय पर जो समाजिक तत्व या जो कुछ ऐसे समाज में लोग हैं जो समाज के हित में काम नहीं कर रहे हैं तो उनके कई बार फोन अंतावरण पर होते हैं तो ऐसे ही दो फोन थे जिनके अंतावरण जो इंटरसेप्शन है उनसे कुछ तत्य ऐसे उजागर हुए जिनके आधार पर यह पाया गया कि वो लोग सम्मिलित हो सकते हैं और उनके साथ अन्य लोग भी सम्मिलित हो सकते हैं जो इस प्रकार की इस प्रकार के सम्मिलित हैं उनकी खरीट फरोग के समद में सनलिप्तर है वो नंबर सर जैपूर का है डेली का है वो नंबर आपके राहसान की है पता लगा किसके है वो नूबर नहीं वह अभी जो आफ़ाय की कॉपी आपको देंग उससे ऐसे पता लगे अगे कुछ और अ तो उस नंबर नहीं मैं तो यह कहना जा रहा हूं कि उसमें अब तक जो जानकारी आई है वो उसमें लिखी हुई है वैसे और अभी हमने दो वो व्यक्ति और अन्या उनके विरुद एक अभयोग पंजेबत किया है और 47 अभलिक टू जिरो टू जिरो अंडर सेक्शन 124 A IPC औ सब्सक्राइब करना चाहते है तो नेचरले इस और ड्यूटी तो प्रसीड अगेंस सच ऑफेंडर्स जिन दो नंबरों को संदिख्ध माना था उन पर जाच में कई तथ्य सामने आए अपने पसंदीदा मुख्यमंत्री बनाने को लेकर नेताओं की बातचीत चल रहे थी मुख्यमंत्री के पद को बदलने को लेकर बातचीत संदिख्ध तोर पर मिली ADG, SOG ने जिन दो नंबरों को लेकर FIR दर्श की उसके बाद कई सवाल खड़े हो गए जैसे कौन गहलोज सरकार को गिराने की साज़िश रचरा है ADG के बायान ने राजस्तान की सियासत में नया भूचा ला दिया है लेकिन ये माना जा रहा है कि जाच में कई और एहम खुला से हो सकते हैं